Hello world, welcome to this new video. और आज के इस वीडियो में मैं कोई assignment सॉल्व करने नहीं जा रहा हूँ, ना ही मैं आ, कोई coding question सॉल्व करूँगा, ठीक है। आज का ये वीडियो बेसिकली है एक मोटिवेशन टाइप से आप ले सकते हो इसे कि न्यूटन में जो placement फेज़ होता है, आफ्टर placement फेज़ कंपनी की रेफरल कैसे होती है, कैसे कंपनी लिस्टेड होती है और आप कैसे अप्लाई करते हो, शॉर्टलिस्ट कैसे होते हो, बस इसी चीज़ों पे आज हम बात करने वाले हैं। तो अभी न्यूटन का डैशबोर्ड पूरा का पूरा चेंज हो गया, आपको लग ही रहा होगा। इन्होंने साइड बार में एक मेन्यू जो सारा सेक्शन था, पहले हमारा मेन्यू टॉप में आता था, अब ये लेफ्ट साइड बार में आ रहा है। तो यहाँ पे हमारा एक इंटरव्यू का सेक्शन है इसी मेन्यू में, तो इसमें मैं क्लिक करता हूँ। तो ऑलरेडी मैं तो प्लेस हो चुका हूँ जस्ट टेन डेज़ बिफोर। तो पहले यहाँ पे रेफर्ड कंपनीज़ में कंपनी का रेफरल हमें शो होता है और फिर आप जितने भी रेफरल आपको मिलते हैं उसके बाद वो सारे जिसमें से आप शॉर्टलिस्ट होता है आपका रिज्यूमे, वो शॉर्टलिस्टेड कंपनी में आ जाता है। और जिस कंपनी में लेट सपोज आप रिजेक्ट हो गए या वो कंपनी का ड्यूरेशन कंप्लीट हो गया या प्रोसेस स्टॉप हुआ, जो भी है, तो वो सारी चीज़ें पास्ट कंपनी में आती है। तो ऑलरेडी मैं प्लेस हो चुका हूँ दूसरी कंपनी में, तो मेरा जो पास्ट कंपनी वाला सेक्शन है वो सारा का सारा मुझे टोटल सिक्सटी नाइन रेफरल्स मिले थे, जैसा कि आप देख रहे हो। तो ऑलरेडी देख रहे हो प्लेस्ड इन अदर कंपनी, तो मेरे डैशबोर्ड में ये प्लेस्ड इन, तो मैं ऑलरेडी दूसरे कंपनी प्लेस्ड हूँ, तो मेरा ये प्लेस्ड इन अदर कंपनी में सारा का सारा चला गया है। पहले यहाँ भी था रेफर्ड कंपनीज़ में, देन वो चीज़ें शॉर्ट लिस्टेड में आता था, देन पास्ट में। यहाँ देख सकते हो इतने सारे कंपनीज़ के रेफरल्स मुझे मिले थे। तो यहाँ स्टूडेंट्स का डेली मतलब कमेंट्स में कई सोशल मीडिया साइट्स पे देखता हूँ रेफरल्स नहीं मिल रहा, रिज्यूमे शॉर्टलिस्ट नहीं हो रहा है, ये कमेंट में कई सारी चीज़ें लिख रहे हैं। लेकिन मैं बेसिक बताऊँ, अगर आपको किसी ऑर्गेनाइजेशन की सच्चाई जाननी है ना, तो उसके एक बेसिक स्टूडेंट्स के पास जाओ, उनसे पूछो जो जिन्होंने placement लिया है, उनसे पूछो कि एक्चुअल में चीज़ें क्या है, ग्राउंड लेवल पे क्या हो रही है। बातों में मत आओ, सोशल मीडिया पे किसी का कमेंट देख लिया उसके पीछे लग गए, लाइन ही लगा रहे हैं, कमेंट पे कमेंट किए जा रहे हैं। भाई स्टूडेंट से बात करो ना जा करके आप, लिटरली एग्जिट एक्चुअल में चीज़ें हैं क्या। लेकिन हाँ, कुछ स्टूडेंट्स भी हैं जिनके खुद के रिज्यूमे में अब उन्होंने ऐप क्या बना रखा है, ऐप बना रखा है उन्होंने, लेट सपोज मैं बताऊं आपको, आ, एक एच टी एम एल का पेज बना रखा है, सी एस एस का पेज बना रखा है, टू डू लिस्ट बना रखा है, ठीक है। तो उनका रिज्यूमे शॉर्टलिस्ट नहीं होगा डेफिनेटली, क्योंकि आज रिक्वायरमेंट क्या है, कंपनीज मार्केट लेवल पे देखना चाहती है आपके रिज्यूमे में वो चीज़ें हैं कि नहीं। अब आपके रिज्यूमे में वो सब सारी चीज़ें हैं नहीं। मैं कई सारे ऐसे बच्चे आते हैं कि मुझे रेफरल नहीं मिल रहा, मेरा रिज्यूमे शॉर्टलिस्ट नहीं हो रहा, आपका तो हर जगह शॉर्टलिस्ट हो जाता है। तो मैं उनके रिज्यूमे में मैं जाता हूँ पर्सनली, मैं उनसे उनका चेक करता हूँ। पहले तो उनका अबाउट सेक्शन ख़राब होता है, कई बार वो ऐसी बेकार एप्लीकेशंस उन्होंने बना रखे हैं, प्रोजेक्ट बना रखे हैं जिसका कोई यूज़ ही नहीं है। तो ऑब्वियसली बात है, यहाँ देखो लाइनें लगी हुई है मेरे डैशबोर्ड में। मैं आपको थर्ड पे दिखाऊं, 69 देख रहे हो, 69 कंपनीज का रेफरल है और सब में मेरा प्लेस्ड इन अदर कंपनी, क्योंकि already I got the placement from Newton. तो आई मैं मैंने ट्रूथ देखा है न्यूटन का, और डेफिनेटली जेन्युइनली अगर यहाँ पे देख सकते हो मैंने राउंड पे राउंड क्लियर किए हैं, ये देखो ये सारे सारे में टिक लगा हुआ है। तो मैं डिटेल वीडियो बताऊंगा भी, एक बार बनाऊंगा कि पूरा किस कंपनी प्लेसमेंट हुआ, मेरा क्या पैकेज वैकेज सब कुछ था, मैं उस पर भी कभी बात करूंगा आपसे किसी एक स्पेसिफिक वीडियो में। लेकिन आज बस मैं सोचा कि क्यूरियोसिटी है, एक तो आपको मोटिवेशन मिलेगी अगर आप ऑलरेडी एक स्टूडेंट हो अभी न्यूटन के और या आप प्लेसमेंट फेज में हो। सबसे इंपॉर्टेंट तीन चार पॉइंट्स है जो मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ। आपका resume one of the best होना चाहिए। आज कोई भी कंपनी आपका क्रड एप्लीकेशन नहीं देख रही है कि आपने क्रिएट, रिएक्ट, अपडेट और डिलीट कर दिया है। सिंपल आपने रिएक्ट के प्रोजेक्ट बना रखे हैं, आपके नोड जेएस के एक भी प्रोजेक्ट नहीं है। ये भी कारण है कि नहीं शॉर्टलिस्टेड हो रहा है आपका रिज्यूमे, और रिज्यूमे एक प्रॉपर फॉर्मेट में नहीं है। मैंने कई सारी गलतियां देखी है बच्चे कर रहे हैं, और बच्चे दोष अपने ऊपर नहीं लेते हैं, बच्चे दोष ऑर्गेनाइजेशन को देते हैं, बोलते हैं कि यहाँ पे इसके अं-, अंदर गलतियाँ हैं। आप एक से दो राउंड, मैंने टोटल सिक्स सिक्स राउंड मैंने क्लियर किया है और अराउंड टेन कंपनीज में मैंने फाइनल राउंड तक क्लियर किया है। टोटल थ्री ऑफर्स मुझे मिले, देन मैंने किसी एक को बेस्ट को मैंने सेलेक्ट किया। तो ऑलरेडी इस पर कभी आएंगे, मैं ये सोच रहा हूँ कि एक प्रॉपर डिटेल्ड वीडियो बनाऊँ ताकि उन लोगों का माउथ शट डाउन हो जाए जो कि नेगेटिव चीज़ें फैला रहे हैं किसी एक अच्छे ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। तो थिंक अबाउट योर टास्क, आपको अपने बारे में पहले सोचना है कि क्या आप सही कर रहे हो। यहाँ पे देख सकते हो प्रूफ, रेफरल के प्रूफ में दिखा रहा हूँ, और यहाँ पे भी आप देख सकते हो प्लेस इन, एक बार भाई रिफ्रेश कर देता हूँ मैं, क्योंकि ये बोलेंगे कि तुमने टाइप करके रखा होगा। देखो रिफ्रेश करने के बाद, लोड करने के बाद दोबारा से इंटरव्यू पैनल पे जाते हैं, देन मैं दिखाता हूँ, देखो 69, अब तो भरोसा हुआ। तो इतने रेफरल्स हैं। अब कई स्टूडेंट्स की दिक्कत क्या है कि उनको रेफरल मिला एक से दो, तीन से चार, पाँच कंपनी में, अब भाई आप राउंड क्लियर नहीं कर रहे हो तो आपको क्यों रेफरल दी जाए। आप अगर किसी स्पेसिफिक कंपनी में, जैसे लगातार, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ एक से दो में ही, लगातार टेन या फिफ्टीन आपको रेफरल मिला, एक तो शॉर्टलिस्ट नहीं हो रहे हैं, पहले शॉर्टलिस्ट नहीं हो रहे तो यहाँ पूरी की पूरी गलती आपके रिज्यूमे के अंदर है। You have to think about that. एक दो आईओटी के प्रोजेक्ट तो डालो कम से कम, इंटरनेट ऑफ थिंग्स के, ए I am L के कुछ प्रोजेक्ट डालो। यही आप वेबसाइट web developer की हायरिंग हो रही है। आज मैं आपको सिंपल बात बताऊं, अगर आपको प्रोफ टीचर बनना है तो आपको नॉलेज प्रोफेसर लेवल की रखनी होगी। इस बात को बहुत डीपली सुनना, मैं क्या बता रहा हूँ, ये मेरे टीचर ने खुद ने बताया, ये मेरी कोई माइंड की थॉट नहीं है। आपको आज अगर टीचर बनना है तो आपको प्रोफेसर लेवल की नॉलेज चाहिए, क्योंकि वर्स्ट केस आ सकता है और आप डाउनफॉल होते होते, चलो प्रोफेसर में आप नहीं टिक बन पाए प्रोफेसर, लेकिन टीचर तो बन जाओगे कम से कम। तो आपको रिज्यूमे में हायर लेवल की चीज़ें होनी चाहिए। आज हर एक स्टूडेंट ने क्रड ऐप बना रखा है, हर एक म्यूजिक ऐप बना रहे हैं, हर एक कोई अ, मतलब इस टाइप की चीज़ें, टीवी ऐप बना रहा है, मूवी ऐप बना रहा है। भाई मूवी ऐप का नाम चेंज करके नेटफ्लिक्स क्लोन कर दो ना, नेटफ्लिक्स क्लोन कर दो।
इसके अलावा स्लैक का क्लोन बनाओ, व्हाट्सएप का क्लोन बनाओ, यूट्यूब का क्लोन बनाओ, ये सब चीज़ें मोस्ट ट्रेंडिंग है। आज क्रड ऐप आपको कोई नहीं देख रहा, टू डू लिस्ट ऐप कोई नहीं देख रहा, और जिनका भी रिज्यूमे शॉर्टलिस्ट नहीं हो रहा है उनकी गलतियां यही है। और मेरे रिज्यूमे में नेटफ्लिक्स क्लोन मिलेगा आपको, जिसके कारण अराउंड मैं बताऊं सिक्सटी परसेंट, हंड्रेड परसेंट की बात करूं, सिक्सटी परसेंट कंपनी में मेरा डायरेक्ट रिज्यूमे शॉर्टलिस्ट हो जाता था। मैं तो इंटरव्यू दे दे के परेशान हो गया कि इतनी जगह शॉर्टलिस्टेड मेरा हो जाता है। मेन क्या कि मैंने लिंक से हट के काम किया, सब चीज़ें मैंने अलग कर दिया। जो नॉर्मल चीज़ें कर रहा मैंने कभी किसी का रिज्यूमे कॉपी नहीं किया, मैंने खुद का बनाया। जो रिज्यूमे इवैल्यूएशन सेशन भी न्यूटन के अंदर होता है, उसमें भी हमें बताया गया कि आपको क्या स्पेसिफिक चीज़ें अपने अंदर रिज्यूमे के अंदर डालनी है। अब मैं एट क्लास में नेशनल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन मैंने क्वालिफाई किया, एन टी एस सी, तो वो एन टी एस सी का भी एक बहुत स्पेशल मतलब बोल सकते हैं कि ना आई साइट, वहाँ आई कैची थिंग है वो भी। तो ऐसे ऐसे चीज़ें हाईलाइट्स करो ना। अब लड़के अपने रिज्यूमे में क्या डाल रहे हैं, डांसिंग सिंगिंग मैंने किया, ये आपका एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी है, कंपनी आपको डांस करवाएगी आपको कंपनी में बुला के। तो ये सब कुछ गलतियां हैं जो आप रिज्यूमे में कर रहे हो और आपके रिज्यूमे शॉर्टलिस्ट नहीं हो रही है और आप दोस्त ऑर्गेनाइजेशन को दे रहे हो। तो यहाँ थिंक अबाउट दिस, इन सब चीज़ों को चेंज करो। और कई सर मैं एक रिज्यूमे सेशन भी मैं सोचता हूँ कि एक प्रॉपर वीडियो बनाऊँ कि रिज्यूमे एक्चुअल में होना कैसा चाहिए, जिससे कि आपको एक अंडरस्टैंडिंग मिलेगी कंपनी की रिक्वायरमेंट क्या है। थोड़ा सा क्या करो, थोड़ी देर के लिए अपने आप को एज अ हायरिंग मैनेजर बना लो। अब अपने आप का रिज्यूमे को चेक करो, बेईमानी मत करना, बिल्कुल ऑनेस्टी से देखना कि क्या ये रिज्यूमे आपको आता है तो आप उसे सिलेक्ट करोगे। अपने आप को अब ये नहीं कि अपनी साइड लेने लग जाना, देखना कि क्या आज की मार्केट की रिक्वायरमेंट है। आज नोड जेएस का प्रोजेक्ट है, आज हमें वेब एपीआई से रिलेटेड काम करना है, हम बना रहे हैं टू डू लिस्ट ऐप। भाई डायरेक्ट रिजेक्ट करूंगा मैं ऐसे रिज्यूमे मेरे पास आता है तो। ऑब्वियस सी बात है, गलतियां यहाँ पे आप कर रहे हो, आपका रिज्यूमे शॉर्टलिस्ट नहीं हो रहा, आपको रेफरल्स मिल रहे हैं। और जो ऑर्गेनाइजेशन की पॉलिसी क्या है कि आपको एक तो आपको शॉर्टलिस्ट आप हो नहीं रहे हो और आपको बार बार रेफरल भेजे, इंस्टेड आपके अलावा उन बच्चों को भेजे जिनका राउंड क्लियर हो रहा है, उनके चांसेस ज़्यादा हैं, तो इसलिए आपके रेफरल्स कम हो जाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है। अब कुछ बच्चे अपने प्रेफरेंसेस में क्या करते हैं, वो डायरेक्ट टेन एल पी ए लिख देते हैं कि दस लाख वाली कंपनी में ही जॉब करूंगा। तो अगर आप ऐसे स्ट्रिक्ट हो जाओगे तो आपको हो सकता है कि फाइव टू एट वाली कंपनी अच्छी थी और टेन एल पी या ट्वेल्व एल पी ए वाली कंपनी जो होती है वो थोड़ी कम आती है, वो थोड़ा सा उनका रेशियो कम होता है, तो आप वेट ही करते रहोगे फिर तो। अभी के लिए सेवन जो है एक बोल सकते हैं कि एक अच्छा थ्रेशोल्ड मतलब अमाउंट है, सेवन कर लो तो आपको टेन वाली भी मिलेगी, सेवन वाली तो ऑब्वियसली मिलेगी। सेवन से लेकर के ट्वेल्व तक का जितना भी जो है थर्टी फोर्टी एल पी ए जो भी आती है, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव, वो सारे आपको मिलने लगेंगे। तो थोड़ा सा आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना होगा। कुछ नहीं किया आपने प्रेफरेंसेस में डायरेक्ट लिख रखा है वर्क फ्रॉम होम ओनली, तो आज सारे के सारे फिर से सिचुएशन ठीक हो रही है, हर कोई वर्क फ्रॉम ऑफिस के लिए फोर्स कर रहा है, वर्क फ्रॉम होम रेयर अब चीज़ें हैं।
तो यहाँ भी चेंजेस की ज़रूरत है। तो ये कुछ सारी चेंजेस हैं जिसको आप ठीक करके यहाँ लाइव आप देख सकते हो। 69 टोटल मुझे रेफरल्स मिला था और उसमें से 10 कंपनीज जो ऐसे थे उसका मैंने फाइनल राउंड तक क्लियर किया और उसमें से थ्री बेस्ट जो था वो फाइनल उसका ऑफर मिला, उसमें से वन जो सबसे ज़्यादा पैकेज था उसको मैंने ज्वाइन किया। तो चीज़ें हैं, मैं आपके सामने लाइव हूँ, लाइव एग्जांपल है। तो ऐसा नहीं है, मेरे बैच के बहुत सारे स्टूडेंट्स का भी प्लेसमेंट हुआ है, अराउंड थर्टीन बच्चों का अब तक प्लेसमेंट हो चुका है मेरे बैच से भी। तो बस यही है चीज़ें कि दूसरे की बातों में मत आओ। सबसे पहले आप देखो कि आप अपने ग्राउंड लेवल पे, रूट लेवल पे आपके अंदर कोई कमी तो नहीं है। अगर कमी है तो सबसे पहले आपको अपने स्किल्स को ब्रशअप करने चाहिए, उन चीज़ों को ठीक करना चाहिए। कुछ लड़के के यहाँ टेक्निकल राउंड किसी तरह असाइनमेंट तो क्लियर हो जाता है, टेक्निकल राउंड में जाकर कुछ बोल ही नहीं पाते हैं, वहाँ पे रिजेक्ट हो जाते हैं, दो तीन बार रिजेक्ट होते हैं, न्यूटन उसका रेफरल कम कर देता है। ऑब्वियस सी बात है, आप पे क्यों टाइम वेस्ट किया जाए। दूसरे जो बच्चे हैं जो रेफरल पर रेफरल उनको मिल रहा है, राउंड पे राउंड क्लियर कर रहे हैं, उनको वो देंगे। तो ये चीज़ें हैं। Think about your resume first, root cause ढूंढो कि क्या दिक्कत है इसके कारण मेरा रिज्यूमे शॉर्टलिस्ट नहीं हो रहा, मैं रिजेक्ट क्यों हो रहा हूँ। अगर आपको जावा से रिलेटेड कोई दिक्कत है तो मैंने ऑलरेडी सीरीज रखा हुआ है अपने यूट्यूब चैनल पे, आप जाओ PLAYLIST देखो, अभी जावा EDULOGY नाम का मैंने सीरीज स्टार्ट किया, उसमें लाइन बाय लाइन मैं आपको बताऊँ। कोडिंग में क्या है कि ना आपसे जो इंटरव्यूअर है वो नहीं देखता कि आप जैसे लेट सपोज लिंक लिस्ट का कोई प्रोग्राम है उसको सॉल्व कर दो, उस लाइन का मतलब क्या है जो आप लिख रहे हो, ये इंपॉर्टेंट है। और मैं अपने इस सीरीज में सिर्फ वही बातें बता रहा हूँ कि इस लाइन का क्या मतलब है। हो सकता है और भी अच्छे अच्छे वीडियोज़ मिलेंगे, एक दो वीडियोज़ जाके देखो, अगर वो पसंद आए तो पूरी PLAYLIST देखना, PLAYLIST का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आज बेसिक्स पे ध्यान देने की सबसे इंपॉर्टेंस है, क्योंकि आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में जा रहे हो ना तो उस ऑर्गेनाइजेशन की पूरी की पूरी कहीं ना कहीं बहुत बड़ी डिपेंडेंसी आप पे जाने वाली है। तो ये सारे राउंड्स जो है ना, ये राउंड्स आपके सिलेक्शन के राउंड्स नहीं है, this is an elimination round. हर एक राउंड में आप एलिमिनेट हो सकते हो। इस र-, हर कंपनी चाहती है कि हम क्रीमी स्टूडेंट्स को हायर करें, सबसे टॉप स्टूडेंट्स को हायर करें, बेस्ट माइंड्स को हायर करें। तो ये राउंड्स बनाए गए हैं आपके चेक के लिए कि आप हमारे उम्मीदों पर कितना खड़ा उतर पा रहे हो कि नहीं। तो अगर आपको रेफरल मिल रहा है तो वेल एंड गुड। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अगर आपको रेफरल आपका स्टॉप हो गया है तो आपको अपने चीज़ों को ध्यान से देखना है, प्रेफरेंसेस को अपडेट करो और स्किल्स को ब्रशअप करो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिस पे आपको वर्क करने की काफ़ी ज़रूरत है। तो एक डिटेल्ड प्लेसमेंट पे मैं वीडियो बनाऊंगा कि कौन सी कंपनी है, क्या पैकेज है, सब कुछ है, मैं एक बताऊंगा उस पर। तो thank you so much guys for watching this video. Keep learning, bye bye, take care.